हेलो। जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन है आप सभी का Divya Srijan में। प्रत्येक दिवस की भांति आज फिर हम यहाँ पर यह लाइव चर्चा का कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं। और आज के लाइव चर्चा का जो विषय है, क्या पूजा पाठ से मुक्ति नहीं मिलती? क्या मोक्ष पूजा पाठ से संभव नहीं है? क्या पूजा पाठ से मुक्ति नहीं मिल सकती है? हम पूजा पाठ करें, DHYAN YOG करने की क्या आवश्यकता है, साधना करने की क्या आवश्यकता है, योग भक्ति और कुछ भी अन्य क्रिया करने की क्या आवश्यकता है? हम सिर्फ पूजा पाठ करते हैं और मोक्ष को प्राप्त कर लेते हैं, मुक्ति को प्राप्त कर लेते हैं। क्या यह संभव नहीं है? तो किसी महानुभाव ने ऐसा प्रश्न किया कि क्या हमारी मुक्ति में हम जो पूजा पाठ हमारा जो चलता है, रोज़ हम पूजा करते हैं, नहाते हैं, धोते हैं, फिर पूजा पाठ कर कर ही ऑफिस जाते हैं, या घर में जो गृहिणी है, जो हाउसवाइफ्स हैं, जो माँ है, वो क्या करती हैं कि नहाती हैं, धोती हैं और फिर पूजा पाठ करके ही कुछ दूसरा काम करती हैं। तो पूजा पाठ जो कर रहे हैं, क्या उससे मुक्ति नहीं मिल जाएगी? क्या उससे हमें मोक्ष प्राप्त नहीं हो जाएगा? तो चलिए इस बात को हम समझने का प्रयास करेंगे कि हमें इस विषय को कैसे समझना चाहिए, ठीक है। और पूजा पाठ करना या पूजा करना, पाठ करना, देवी देवताओं की पूजा, व्रत, उपवास, बहुत सारी चीज़ें हैं। ये हमें किस प्रकार से समझना चाहिए, ये हमें किस प्रकार से करना चाहिए, ठीक है। तो ये हम समझने का प्रयास थोड़ा करेंगे। तो पूजा क्या है? पूजा वास्तव में पूजा का जो अपना निजी उद्देश्य है वह पुण्य की वृद्धि है और नरक से मुक्ति का मार्ग है। नरक का अर्थ है हमारे बुरे कर्मों का दुख हम जहाँ भोगते हैं, बुरे कर्मों का जो दुख हम भोगते हैं <coughs> उससे जो मुक्ति का मार्ग है वो पूजा है। पूजा से मुक्ति होगी, लेकिन कौन सी मुक्ति होगी? बुरे कर्मों का जो दुख है, जो नरक के रूप में प्राप्त होता है। नरक वास्तव में एक अवस्था है। बहुत बुरे कर्मों को करने के कारण जीव नारकीय अवस्था में चला जाता है। कई बार वो इस संसार में, कुछ लोग कहते हैं कि नरक बाहर कहीं पर, अरे कई बार वो इस संसार में रहते हुए भी नरक जैसी जिंदगी ही जी रहा होता है।
सारी पीड़ाएं सह रहा होता है, अनेकों कष्ट सह रहा होता है, अनेकों दुख सह रहा होता है, कोई उपाय नहीं होता, कोई विकल्प नहीं होता, कोई समाधान नहीं होता इस विषय का कि हम इस नरक से कैसे मुक्त होंगे या नरक से कैसे मुक्त होना है। तो कर्म, कर्मों का बंधन है और कर्मों का फल जीव को भोगना ही पड़ता है, इसमें तनिक भी संशय नहीं है, नो डाउट। तो कर्मों का बंधन है और जो कर्म का बंधन है वही दुख का कारण बनता है। तो सर्वप्रथम हमें मोक्ष चाहिए, मुक्ति चाहिए और हमें दुखों से मुक्ति चाहिए। ये दो विषय है। एक तो हमें मुक्ति चाहिए और हमें दुखों से मुक्ति चाहिए। तो पूजा पाठ मुक्ति का साधन बनेगा, लेकिन दुखों से मुक्ति का साधन बनेगा, परंतु दुख भी तो सुख के साथ ही है। सुख होगा तो दुख भी तो होगा जीवन में। ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, सिक्का होगा तो दोनों होंगे, सुख भी होगा दुख भी होगा। जीवन होगा तो सुख भी मिलेगा दुख भी मिलेगा, यह प्राप्त होना ही होना है, इसमें कोई संशय नहीं है। अगर सुख होगा तो दुख भी होगा ही होगा, ऐसा नहीं हो सकता कि सुख हो और दुख ना हो, दुख हो और सुख ना हो, दोनों होंगे। तो पूजा पाठ नरक से मुक्ति का मार्ग अर्थात बुरे कर्मों से मुक्ति का मार्ग जरूर है। लेकिन अगर आप जन्म कर्म बंधन की बात करेंगे तो कर्म बंधन से हमें पूजा मुक्ति नहीं दिला सकता, क्योंकि वो खुद एक कर्म है, वह खुद एक कर्म है। तो इसलिए इस संसार में हमारे कर्म संतुलन की अवस्था में रहें। इस संसार में हमारे जो कर्म हैं वो संतुलन की अवस्था में रहें। तो कर्मों का संतुलन बने रहने के लिए ज़रूरी है कि आप नियमित रूप से कुछ ऐसे कर्म करें जो आपके पुण्य की वृद्धि करें। तो पूजा करना, वास्तव में पूजा करना, दान करना, तप करना, देखिए एक पूजा जो पूरी जो पूजा होती है ना, वो बिना दान के पूर्ण नहीं होती है। इसलिए भारतीय सनातन धर्म में जितने भी त्यौहार आते हैं उन सब में दान का महत्व है। अभी व्यास पूर्णिमा है परसों, तो दान का महत्व है। आप पूजा करिए घर में चाहे मंदिर में, लेकिन थोड़ा सा दान भी जरूर कीजिए। बिना दान किए तो कोई पूजा संपन्न नहीं होती है। तो यह विषय हमें अच्छे से समझना है, पहली बात।
इस विषय को हमें अच्छे से समझना है। तो पूजा से, दान से, आवाहन से, आवाहन करना, स्तुति करना, भोग लगाना, ये सब पूजा के अंग हैं। पूजा होती है, उसमें ये सारी क्रियाएं होती हैं। आरती करना, फिर दान करना, अंत में प्रसाद वितरण करना और दान करना, इनके बिना पूजा संपन्न नहीं होती। तो पूजा वास्तव में किस लिए है? पूजा का उद्देश्य, पूजा आपके शुभ कर्मों में वृद्धि हो जाती है, पूजा से आपके शुभ कर्मों में वृद्धि हो जाती है, लेकिन पूजा से कर्म बंधन कट जाता है ऐसा नहीं है। पूजा से कर्म बंधन से मुक्ति मिल जाती है ऐसा बिल्कुल नहीं है। पूजा करते हुए भी कर्म बंधन बने रहते हैं और नए कर्म बंधन बनते हैं, भले वो पुण्य कर्म बंधन बने, भले ही वो पुण्य कर्म बंधन बने, वो पाप कर्म बंधन नहीं होगा, पुण्य कर्म बंधन होगा, लेकिन बंधन तो है, चाहे पुण्य के रूप में हो चाहे पाप के रूप में हो, बंधन है। तो पूजा हमारे पुण्य कर्मों की वृद्धि करता है, सदकर्मों की वृद्धि करता है। पूजा के माध्यम से ये कार्य जरूर होता है और उसका फल हमें मिलता है। इसीलिए संसार में आकर भगवान श्री कृष्ण श्रीमद् भगवद गीता में ये नहीं कहते हैं कि आप पूजा मत करो, लेकिन पूजा करने से आपको परमधाम की प्राप्ति नहीं होने वाली। पूजा करने से आपको, अब परमधाम भी क्या है? परमधाम कोई हाइपोथेटिकल चीज़ नहीं है, कोई काल्पनिक चीज़ नहीं है परमधाम। परमधाम भी एक योगी की अवस्था है जहां वो मुक्त हो जाता है, जहां सारे कर्म बंधनों से वो मुक्त हो जाता है, समाधि को प्राप्त कर लेता है, कैवल्य को प्राप्त कर लेता है, तब वो परमधाम को प्राप्त होता है। तो इसीलिए भगवान कहते हैं कि ये अपि अन्य देवता भक्ता यजंता श्रद्धा अन्विता ते अपि मामेव कौन्तेय यजन्ते अविधि पूर्वकम। कि जो लोग देवी देवताओं की पूजा कर रहे हैं वास्तव में वह मेरी ही पूजा कर रहे हैं, क्योंकि देवी देवता भी मेरे ही प्रतिनिधि हैं। तो जो देवी देवताओं की पूजा कर रहे हैं वो मेरी ही पूजा कर रहे हैं, लेकिन उनके द्वारा की गई है जो पूजा है वो अविधि पूर्वक है। अविधि पूर्वक क्यों है? क्योंकि वो मुझे तत्व से नहीं जानते, तत्व से नहीं जानते, उनके पास तत्व ज्ञान नहीं है। और जब वो मुझे तत्व से नहीं जानते तो वो मुझ तक नहीं पहुंच सकते, मेरी प्राप्ति नहीं कर सकते। अब तत्व रूप में कृष्ण क्या है? कृष्ण तो यह भी कहते हैं, आज हम लोग भगवान कृष्ण की पूजा करते हैं, बहुत पूजा होती है, जन्माष्टमी आने वाला है भादों के महीने में, जन्माष्टमी का पर्व होता है, और ना जाने साल भर में बहुत सारे ऐसे पर्व त्यौहार आते हैं जब श्री कृष्ण की पूजा होती है। लेकिन किसकी पूजा होती है?
श्री कृष्ण भगवान ने कहा अर्जुन से, ना तु माम शक्य से द्रष्टु मननेव स्वचक्षुषा, तू अपनी इन आंखों से मुझे नहीं देख सकता। तो आज जो हम पूजा कर रहे हैं वो कौन सी पूजा है, किसको देख रहे हैं हम? जिसके लिए श्री कृष्ण ने कहा कि जो तू देख रहा है वो मैं नहीं हूं, तू तो मेरे शरीर को देख रहा है, तू मेरी तत्व को कहां जानता है। अहम आत्मा गुडाकेश सर्वभूताश स्थित, सभी भूतों में स्थित आत्मा मैं ही हूं, तू तो बस मुझे मेरे शरीर को देख रहा है, लेकिन मैं तो घट घट में हूं। ज्योतिषाम अपि तज्ज्योति तमसा परमुच्यते ज्ञानम ज्ञेयम ज्ञानगम्यम हृदय सर्वस्व विष्ठितम। मैं तो सबके हृदय में ही हूं। हृदयेश अर्जुन तिष्ठति, कि मैं तो हृदय में ही स्थित हूं सबके, तो फिर मुझे बाहर कहाँ ढूंढता है? मोको कहाँ तू ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। तो प्रश्न खड़ा हो जाएगा यहां पर कि श्री कृष्ण ने गीता में क्या उपदेश दिया है और हम कौन सी पूजा करते हैं। किसी एक बात को कृष्ण ने लिखा है तो उसको दूसरी बात को नकारा नहीं जा सकता। तो यह गंभीरता से विचार करना चाहिए मनुष्य को कि पूजा, जब आप बाहरी पूजा पाठ करते हो तो वह आपके दुखों का निवारण कर सकता है आपके, लेकिन आपको कर्म बंधन से मुक्त नहीं कर सकता, आपको जन्म मरण के चक्कर से मुक्त नहीं कर सकता। पुण्य कर्म बढ़ जाएगा, बहुत पूजा पाठ दान तप कर दोगे, व्रत उपवास ज्यादा कर लोगे तो पुण्य आपका बढ़ जाएगा और पुण्य के वशीभूत आपको अच्छे फल मिल जाएंगे। इस जन्म में नहीं तो आगामी जन्म में, पुनर्जन्म में आपको अच्छे फल की प्राप्ति हो जाएगी, प्रारब्ध का अच्छा निर्माण हो जाएगा। लेकिन सिक्के के दो पहलू हैं, सुख और दुख, तो वो किसी ना किसी रूप में तो आएंगे। पाप होता है तो लोगों से पुण्य भी होता है, पुण्य होता है तो पाप भी होता है। सारी जिंदगी कोई पाप करता रहे यह भी संभव नहीं, सारी जिंदगी कोई पुण्य करता रहे यह भी संभव नहीं। प्रकृति के प्रवाह में कहीं ना कहीं उससे पाप भी होगा। हाँ, कुछ लोगों का पापी रुझान बन जाता है, वो गलत बात है, कुछ लोगों का पुण्य रुझान बन जाता है। इसीलिए मीमांसा शास्त्र कहती है कि हमें प्रतिदिन प्रतिदिन स्नान, संध्या, ध्यान और अग्निहोत्र ये क्रिया करनी चाहिए। प्रतिदिन स्नान, संध्या, ध्यान, अग्निहोत्र और थोड़ा सा दान, ये हमें प्रतिदिन करना ही करना चाहिए। ये प्रतिदिन होना ही होना चाहिए। ये प्रतिदिन होने से क्या होगा कि अनजाने में या वैसे भी हमसे जो पाप कर्म छोटे छोटे बनते रहते हैं वो बैलेंस होते रहेंगे, वो मिटते रहेंगे, उनका उनको बैलेंस किया जाएगा। इसलिए आपका पुण्य वृद्धि होगा। तो पूजा करने का उद्देश्य पुण्य की वृद्धि है, लेकिन पुण्य भी बंधन है।
इसलिए भगवान कहते हैं कि यज्ञ, हवन आदि, पूजा आदि जो भी क्रियाएं हैं श्रीमद् भगवत गीता में, उसे कर्तव्य समझ के करना चाहिए, निष्काम भावना से करना चाहिए। अगर वह निष्काम भावना से होता है तो वह भी योग हो जाता है, फिर निष्काम कर्म योग बन जाता है वह भी। बदले में हमें क्या फल मिलेगा, क्या पुण्य मिलेगा, ये बिना सोचे हमें अपना जो पूजा पाठ का जो काम है उसे कर्तव्य समझ के कर लेना चाहिए। लेकिन जब बात आती है मुक्ति की, तो बात यहाँ बदलेगी, क्योंकि मुक्ति का अर्थ है मुक्त होना, इंडिपेंडेंस, लिबर्टी जिसको हम कहते हैं, स्वतंत्र या मुक्त होना, बंधन, सारे बंधनों को तोड़ देना, ये मुक्ति है। तो अब संसार में बहुत सारे बंधन हैं और कई बार पूजा पाठ में भी हमें बंधन ही मिलता है, क्योंकि हम पूजा करते हैं सांसारिक उपलब्धियों के लिए। यहाँ तक कि हम ऐसे लोगों को योगियों की शरण में या फिर साधु संतों की शरण में भी जाते हैं, गुरु की शरण में भी जाते हैं, तो ये भावना लेकर जाते हैं कि हमारा संसार अच्छा हो जाएगा, संसार में सारी सुख सुविधाओं की चीज़ें आ जाएंगी। जी नहीं, आप सुखी हो जाएंगे यह निश्चित है। अगर आपको कोई सही व्यक्ति मिल गया, कोई सही आश्रय प्राप्त हो गया, कोई सही व्यक्ति जो योग मार्ग का सही जानकार है वो आपको बता दे, तो निश्चय ही ऐसे व्यक्ति का संपर्क प्राप्त कर कर आप अपने मन को शांत कर लेंगे, आप अपने मन को स्थिर कर लेंगे और परमानंद का अनुभव भी आप करेंगे, अगर ऐसा संपर्क, ऐसा संयोग मिल गया तो। फिर पूजा करना भी सब सफल हो जाता है। इसलिए कहा गया, गुरु बिन माला फेरता, गुरु बिन करता दान, कहे कबीर निफल गया, गा वही वेद पुराण। गुरु बिन माला फेरता, गुरु बिन करता दान, कहे कबीर निफल गया। क्योंकि गुरु बताता है वास्तव में दान का क्या महत्व है और दान कैसे करना चाहिए, कहाँ करना चाहिए, किस रूप में करना चाहिए। ऐसे ही सिर्फ प्रदर्शन के लिए दान नहीं कर देना चाहिए, कुपात्र को भी दान नहीं कर देना चाहिए। भगवान कृष्ण ने तो श्रीमद् भगवद गीता में चेताकर कहा है कि कुपात्र को कभी दान नहीं करना चाहिए। हाँ, कोई नीडी है, कोई ज़रूरतमंद है तो करना चाहिए। तो हमें यह सब बात समझना है कि दान, पुण्य, पूजा जो कुछ भी है, दान भी पूजा का ही अंग है एक। भारतीय सनातन धर्म में हर हम कोई भी पूजा पाठ करते हैं उसमें दान जरूर करते हैं। दान के लिए अन्न निकालते हैं, कुछ ना कुछ हम निकालते हैं, धन निकाले, अन्न निकाले, कुछ ना कुछ तो हम करते हैं। तो इससे हमारा पुण्य की वृद्धि हो रही है, लेकिन बंधन नहीं टूटता इससे, इससे मुक्ति नहीं होती है।
आत्मकेर बोधेन बिना विमुक्तिर न सिद्धते ब्रह्म शतांतरे अपि। आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं कि आत्मबोध के बिना मुक्ति नहीं हो सकती है। भगवान शिव कहते हैं इदम तीर्थमिदम तीर्थ भ्रमंती तामसा जना आत्म तीर्थम न जानंती कथम मोक्षम वरानने। जब तक आत्मज्ञान को नहीं प्राप्त करते, आत्मतीर्थ को नहीं जान लेते, तुम्हें भला मोक्ष कहाँ से मिलेगा? मोक्ष की प्राप्ति तुम्हें कहाँ से होगी? मुक्ति कहाँ से होगी? इसलिए योग मुक्ति का मार्ग है। योग में कोई दान होता है? जी हाँ, योग में दान होता है। उससे बड़ा दान ही क्या है? योग से बड़ा दान क्या है? ध्यान से बड़ा ध्यान क्या है? नास्ति ध्यानम समम दानम, नास्ति ध्यानम समम तपः, नास्ति ध्यानम समम यज्ञम। ध्यान से बड़ा यज्ञ क्या, ध्यान से बड़ा तप क्या, ध्यान से बड़ा दान क्या। तो योग अपने आप में बहुत बड़ा दान होता है कि हम किसी को मुक्ति का मार्ग बता दें, इससे बड़ा दान दूसरा नहीं हो सकता है। चाहे कितना भी पूजा पाठ कर ले, चाहे सैकड़ों ब्राह्मणों को खिला ले, सैकड़ों गरीबों को खिला ले, लेकिन ज्ञान का दान सबसे बड़ा दान माना गया है और उसकी कोई कीमत नहीं होती जब वो आध्यात्मिक रूप में प्राप्त होता है, जब आध्यात्मिक ज्ञान मिले। कबीर साहिब कहते हैं कि शीश दिए जो गुरु मिले तो भी सस्ता जान। अगर सिर काट कर भी, सिर काट कर कर दान दिया जाए और फिर कोई तुमको ऐसा आध्यात्मिक ज्ञान दे दे तो भी समझो कि सस्ते में सौदा हो रहा है, सस्ते में सौदा हो रहा है। तो इसीलिए दान, ज्ञान दान की बहुत महिमा गाई गई है। ज्ञान दा-, दान से बड़ा कोई दूसरा दान नहीं होता, उससे बढ़कर नहीं होता। लेकिन फिर भी स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि अगर कोई भूखा है तो उसे ज्ञान मत दो, पहले रोटी दो। लेकिन रोटी देने के बाद अगर ज्ञान नहीं दिया तो रोटी देना भी बेकार हो गया, रोटी देना भी व्यर्थ हो गया। अगर कोई नंगा है उसे ज्ञान मत दो, उसे पहले वस्त्र दो। ये स्वामी विवेकानंद अपने कर्म योग में लिखते हैं। उनके जो साहित्य है कर्म योग, भक्ति योग, ज्ञान योग, राजयोग, तो कर्म योग में वो लिखते हैं कि अगर कोई भूखा है तो सबसे पहले उसे रोटी दो, लेकिन रोटी देने की, रोटी देना सफल तब होगा जब तुम उसे ज्ञान दो, उसे जीवन जीना सही से आ जाए। कोई नग्न है, वस्त्र नहीं है उसके पास, तुम उसे पहले वस्त्र दो, फिर उसे ज्ञान दो, तो वस्त्र देना सफल हो जाएगा। ये तो फिर वो अपनी पुरानी स्थिति में पहुंच जाएगा, फिर से भीख मांगता हुआ दिखाई देगा।
थ्योरेटिकल नॉलेज से काम नहीं चलेगा, प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए। प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म अभ्यास होना चाहिए, प्रैक्टिस होना चाहिए। तो इसीलिए पूजा पाठ करना गलत नहीं है, लेकिन समझ होनी चाहिए हमें कि हम क्यों करते हैं। हम ये मानकर बैठ जाए कि हम डेली जो पूजा पाठ कर रहे हैं उसी से हमारी मुक्ति हो जाएगी, तो फिर ये समझाना, ये समझना पड़ेगा कि मुक्ति होती कैसे है। कोई ये कहे, अगर मान लो आपसे कोई ये कहे कि भाई चलो हम जो है आ, खाना खाना बंद कर दो, आप आप क्या करो कि आजकल बाज़ार में जाओगे ना तो मिट्टी के चिन्ह जो क्ले होता है, क्ले के फ्रूट्स मिलते हैं, क्ले का, मिट्टी का बना हुआ सेब, केले और तरबूज और और भी खाने पीने की चीज़ें जो कि रियल नहीं होती, मिट्टी के होते, उनको ले आओ, उनको घर में रख लो और जब भूख लगे उनको प्रणाम कर लो, उनकी आरती पूजा कर लो, पेट भर जाएगा क्या? पेट नहीं भरेगा, पेट तो खाने से ही भरेगा। तो वैसे ही मुक्ति के लिए बंधनों को तोड़ना पड़ेगा, मुक्ति में जो बाधा चीजें हैं उनको तोड़ना पड़ेगा। जब वो बंधन टूटते हैं तब मुक्ति तक हम पहुंच पाते हैं, नहीं तो मुक्ति तक पहुंच पाना संभव नहीं है। क्योंकि मुक्ति का अर्थ है मुक्त होना। मुक्ति का अर्थ क्या है? मुक्ति का अर्थ है मुक्त होना। तो जब मुक्ति का अर्थ है मुक्त होना, मुक्ति का अर्थ मुक्त होना है, तो बंधन बना रहेगा तो मुक्त कैसे हो जाओगे? बंधन बना रहेगा तो मुक्त कैसे हो जाओगे? मुक्त तो नहीं हो पाओगे, बंधन तो बना हुआ है। तो इसीलिए जब तक बंधन बना है तब तक मुक्ति का कोई संभावना नहीं। और पूजा पाठ से बंधन ही नहीं टूटता है, पूजा पाठ से पुण्य की वृद्धि होती है, पूजा पाठ से भावनाओं की वृद्धि होती है, देवी देवताओं की वृद्धि होती है। यज्ञ से क्या होता है? देवताओं की वृद्धि होती है, देव भावना की वृद्धि होती है। देवताओं की वृद्धि का मतलब प्रकृति में जो पवित्र तत्व हैं, जो सकारात्मक, जो पॉजिटिव एनर्जी है, उसका डेवलपमेंट होता है। यही देवताओं की वृद्धि है। संतुलन बढ़ता है यज्ञ करने से, अग्निहोत्र करने से। तो यज्ञ आदि, अग्निहोत्र आदि की जो क्रियाएं हैं, जो पूजा पाठ की जो क्रियाएं हैं, वो करते रहना चाहिए, नो प्रॉब्लम। लेकिन उसके चक्कर में DHYAN YOG नहीं छोड़ना चाहिए। पूजा पाठ के चक्कर में आपने DHYAN YOG का त्याग कर दिया कि हम योग ही नहीं करेंगे, पूजा ही पाठ कर लेंगे, जी नहीं, तो आप मुक्ति की साधना नहीं कर पाएंगे। मुक्त होने के लिए, स्वतंत्र होने के लिए, शांत होने के लिए, स्थिर अनुभूति के लिए, पूर्ण शांत अनुभूति, स्थिर अनुभूति।
स्थिर होने के लिए हमें योग मार्ग पर चलना पड़ेगा, DHYAN YOG मार्ग पर चलना। ठीक है, तो वही एक मार्ग है, योग ही एक मार्ग है। इसलिए योगश्चित्त वृत्ति निरोधा। योग वासिष्ठ के अनुसार संसार सागर को पार करने का मार्ग योग है, अर्थात मुक्ति का मार्ग योग है। योग वासिष्ठ के अनुसार, कठोपनिषद के साथ के अनुसार भी मन को एकाग्र भूमि में ले जाना है और मुक्त हो जाना है। तो जितने बंधन हैं हमारे संसार में, अनेकों बंधन बने हुए हैं, उन बंधनों को खत्म करने से मुक्ति होगी और उसके लिए योग का मार्ग बताया गया है, DHYAN YOG का मार्ग बताया गया है, भक्ति योग का भी मार्ग बताया गया है। लेकिन अब जब तक बात समझ में नहीं आएगी तब तक पूरा लाभ भी नहीं मिलता है कि भक्ति योग क्या विषय है। तो आजकल लोग सोचते हैं कि भाई भगवान का नाम ले लिया, गा लिया, बजा लिया, ताली पीट लिया तो भक्ति योग हो गया, ऐसा भी लोग समझ लेते हैं, लेकिन नहीं। तो यही हमें समझना है, विचार करना है। मुक्ति होगी तो योग मार्ग से होगी। और एक विशेष सूचना है आप लोगों के लिए कि 3 जुलाई गुरु पूर्णिमा, कोई महानुभाव कहते थे कि भाई गुरु पूर्णिमा का दान क्या हम आपको भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। अगर आपको लगता है कि हम समाज के लिए अच्छा काम कर रहे हैं, उसकी वृद्धि कर रहे हैं, तो आप ज़रूर कर सकते हैं। लगता है तब उसके लिए आप व्यक्तिगत रूप से संपर्क कर सकते हैं, अगर आप कुछ भी ऐसा दान करना चाहें तब। तो अब क्या है, 3 जुलाई गुरु पूर्णिमा के दिन से जूम ऐप पर लाइव चर्चा चलेगी। यही लाइव चर्चा जो 9 पी एम पे चलती है वो जूम ऐप पर चलेगी, यूट्यूब के बदले जूम ऐप पर चलेगी। ठीक है, उसका लिंक आपको मिलेगा वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में भी, कम्युनिटी पोस्ट में भी। और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो फ़ोन नहीं आप करेंगे, Whatsapp मैसेज कर कर आप लिंक मांग सकते हैं। लिंक आपको जी, कुछ लोगों ने लिंक फ़ोन Whatsapp मैसेज किया है, लगभग 2 लोगों ने, तो उनको लिंक भेज दिया जाएगा। ठीक है, तो लिंक आपको भेज दिया जाएगा और आपने उसको ज्वाइन करना है। 3 जुलाई रात्रि 9 पी एम पर बहुत महत्वपूर्ण विषय पे चर्चा होगी।
ज्वाइन कर कर आप उसका पूरा पूरा लाभ उठाएं। देख लें जूम ऐप में कैसे ज्वाइन करते हैं, ऑडियो वीडियो कैसे ज्वाइन करते हैं, उस सब की भी आप ज़रूर देख लें। चलिए, और DHYAN YOG का जो COURSE है 20 जुलाई से शुरू होगा, उसकी भी ज्वाइनिंग आप ले सकते हैं। आपकी टिप्पणी, आपके कमेंट्स पढ़ लें। संतोष कुमार जी बहुत अभिनंदन है। संतोष गुप्ता जी, ओम तत्सत, सतीश मास्टर जी, योगेंद्र पंडित, रतन सिंह, गोविंद प्रसाद नीमा, विनोद के सूद, अवनी प्रधान, अमन कक्कर जी, शेखर शेखर शर्मा जी, काशीनाथ जी, रूपलाल विश्वकर्मा जी, श्वेता राय सिन्हा जी, खिम सुनार, खिम सुनार, उषा श्रीवास्तव, दयानंद जी, सविता नायक जी, बारंबार सादर चरण। ठीक है, सविता नायक जी, योग, योगेश खैरनर जी, माधुरी कोले जी, कमलेश खैरनर, प्रेम कुमार, गोविंद प्रसाद कोरी, विमला शाह, राजू पाल, कन्हई कुमार, किशोर वैद्य जी, विष्णु चंद्र मौर्य, तीरथ दास व्लॉग्स, गंभीर शाह। ठीक, तो ये सब है। घनश्याम सरोदे, किशोर वैद्य जी। जब जीवात्मा जिस शरीर को त्यागता है तब मन इंद्रियों सहित प्राणों को भी ले जाता है और नए शरीर में प्रवेश, प्राणों सहित प्रवेश करता है। इस प्राणमय शरीर का क्या होगा? कौन से प्राणमय शरीर का क्या होगा? जब आप लिख रहे हैं कि प्राणों को भी ले जाता है तो प्राणमय शरीर का क्या हुआ का क्या मतलब है? जब जीवात्मा जिस शरीर को त्यागता है तब मन इंद्रियों सहित प्राणों को भी ले जाता है, आपने ये लिख दिया, और नए शरीर में प्रवेश, प्राणों सहित प्रवेश करता है। इस प्राणमय को शरीर का क्या होगा? क्या होगा? प्राणमय शरीर चला गया, दूसरे शरीर में प्रवेश कर गया, तो होना क्या है? ठीक है, दूसरे शरीर का संचालन करेगा वो। ठीक है, प्राणमय कोश होता है, प्राणमय शरीर नहीं होता है। पंचकोश में अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, इस शरीर के अंदर ही, इस हमारे पूरे संरचना में ही प्राण, अन्न, अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और क्या है, आनंदमय कोश।
ठीक है, तो स्थूल देह की मृत्यु होगी तो अन्नमय कोश ही नष्ट होगा, बाकी जब दूसरे शरीर में जाएगा तो दूसरे शरीर का संचालन करेगा वो प्राणमय शरीर। तो प्राणमय शरीर नहीं, प्राणमय कोश, प्राणमय कोश। प्राणमय शरीर की चर्चा कहीं नहीं है, ना उपनिषदों में है, ना विवेक चूड़ामणि में है, कहीं पर इस शब्द का प्रयोग नहीं है प्राणमय शरीर, प्राणमय कोश। हाँ, कोई वर्तमान में कोई लेखक अपनी किताब में प्राणमय शरीर लिख जाए वो एक अलग बात है, ठीक है। तो वह प्राणमय कोश जाएगा और दूसरे शरीर का संचालन करेगा। राठौड़ विक्रम भाई, जय श्री कृष्ण। ओम राज हेम्ब्रोम, हर हर महादेव। ठीक है, तो इस तरह से हम इस बात को समझें और आगे बढ़ें। चलिए अभी विराम देंगे इस कार्यक्रम को। आप सभी का बहुत बहुत आभार। तीन जुलाई गुरु पूर्णिमा के दिन हम जूम ऐप पर इस सभा को करेंगे, लाइव चर्चा को करेंगे। ओम तत्सत सभी को।